हेलो लर्नर, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए 10 ऐसे टिप्स लाया हूँ जिसको अगर आप ध्यान में रखेंगे ना तो interview में आप अपने एचआर को चकमा तक दे सकते हैं। यार ये ऐसे पावरफुल 10 टिप्स लाया हूँ। ये जो 10 टिप्स मैं लाया हूँ ना, ये ऐसे वैसे जगह से नहीं लाया, मैं मैंने बहुत रिसर्च किया, मतलब बहुत सारे आर्टिकल्स मैंने पढ़े, बहुत सारे बड़े बड़े रिसर्चर्स, बड़े बड़े एम्प्लॉयर्स जो अपनी थॉट शेयर करते हैं ना, उनको मिला के मैंने एक मर्ज किया ये 10 टिप्स जो आपको मैं देने वाला हूँ। तो यार चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पहला है ना, वो सीवी या रेज्यूमे को बनाने में ना पूरी सावधानी बरतें। आपकी सीवी का मकसद अपने पोटेंशियल एम्प्लॉयर को यह दिखाना होना चाहिए क्यों आप इस जॉब के लिए बेस्ट पर्सन हैं। आपकी सीवी का मकसद अपने पोटेंशियल एम्प्लॉयर को यह दिखाना होना चाहिए कि क्यों आप इस जॉब के लिए बेस्ट पर्सन हैं। आपकी सीवी ही आपसे रिलेटेड वो पहली चीज़ होती है जो इंटरव्यूअर के सामने जाती है। कह सकते हैं कि उनकी नज़रों में यही आपका फर्स्ट इंप्रेशन है। जॉब से रिलेटेड थियोरेटिकल नॉलेज को स्पेशल अटेंशन देना पड़ेगा। जॉब से संबंधित थियोरेटिकल नॉलेज को बराबर इंपॉर्टेंस दें। मैं कुछ ऐसे लोगों को जानता हूं जिनके पास प्रैक्टिकली काम कैसे होता है इस बात की अच्छी नॉलेज है, पर वो टेक्निकल टर्म्स और थ्योरी में लैक करते हैं और इस वजह से उन्हें interview में उतनी सफलता नहीं मिल पाती। आप इस तरह की गलती ना करें और थियोरेटिकल नॉलेज को कम ना आंकें। खुद को एम्प्लॉयर की जगह रख कर देखें। ये सोचिए कि अगर आप इंटरव्यूअर होते तो एक आइडियल कैंडिडेट को अंदर कैसे करते, कैसे क्या खोजते उसके अंदर, जो जॉब वैकेंसी है उसकी स्पेसिफिक नीड को समझने की कोशिश करनी पड़ती और उन नीड्स को पूरा करने के लिए जो क्वालिटीज़ चाहिए उसे interview में शोकेस कर सकते हैं। दूसरी तरफ आप इन क्वालिटीज़ को छुपा भी सकते हैं जो इस जॉब के लिए फिट नहीं बैठती हो। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, FAQs की तैयारी ठीक से कर लें। job interview में कुछ क्वेश्चंस बहुत ही कॉमन होते हैं जो लगभग हर एक interview में पूछे जाते हैं। ऐसे क्वेश्चंस की तैयारी अच्छे से कर लें और साथ ही साथ उन क्वेश्चंस के बारे में सोच लें जो आपके जवाब के बदले आपसे पूछे जा सकते हैं। तो यार अगर कौन-कौन से क्वेश्चंस वो आपसे पूछ सकते हैं तो उसके लिए आप इंतज़ार करिए, थोड़ी दिन के बाद वो भी वीडियो आने वाली है। मैं उसमें बताऊंगा कि कुछ ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चंस जिसके आप सटीक आंसर देने के बाद लगेगा कि यार आप कुछ सोच समझ के दिए हो। तो अगला है, माइंड में पूरा interview प्रोसेस कई बार रन कर लें। जब भी मुझे interview देना होता है ना तो उससे पहले मैं 4-5 बार पूरा का पूरा interview अपने माइंड में रन कर लेता हूँ और ये बहुत ही डिटेल्ड होता है। इसमें मैं सुबह उठने से लेकर interview ख़त्म होने तक की छोटी सी छोटी बात के बारे में सोचता हूँ। ऐसा करने से माइंड कई चीज़ों को लेकर बिल्कुल क्लियर हो जाता है, जैसे कि कब उठना है, क्या रिवाइज करना है, क्या पहन कर जाना है, कैसे जाना है, कब तक पहुँचना है और क्या-क्या लेकर जाना है, कैसी जेस्चर रखनी है, कैसे खुद को इंट्रोड्यूस करना है। तो नेक्स्ट है mock and mirror practice. MBA के दौरान कैंपस सिलेक्शन से पहले कई बार लोग मॉक इंटरव्यूज़ देते हैं और अपने फ्रेंड को मिलकर बहुत लोगों के साथ मॉक इंटरव्यूज़ करते हैं। तो आपको भी मॉक इंटरव्यूज़ जरूर देना चाहिए। मॉक interview कंडक्ट करने के लिए ना आप अपने किसी ऐसे फ्रेंड या सीनियर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं जो आपको एक सही फीडबैक दे सके।
इस एक्टिविटी को बहुत सीरियसली कीजिएगा, ये आपको बहुत अच्छा सिखा सकती है, बहुत कुछ सिखा देगी, क्योंकि अक्सर हम खुद जो गलतियां करते हैं वो हमें दिखाई नहीं देती, लेकिन और कोई इन्हीं चीज़ों को आसानी से पॉइंट कर सकता है। तो यार जो अगला है वो है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन पर बहुत ज़्यादा ध्यान दें। वर्बली यानी जो हम बोलते हैं या लिखते हैं, और नॉन वर्बली बाकी चीज़ें, हम कैसे किसी टोन में बोलते हैं, हमारे बैठने का तरीका, आई कॉन्टैक्ट, इवन हमारा ड्रेसिंग सेंस। अलग अलग रिसर्च के मुताबिक हमारे टोटल कम्युनिकेशन में सिर्फ 20% वर्बल होता है और 80% नॉन वर्बल। और जो नेक्स्ट है वो है कंट्राडिक्टरी आंसर्स ना दें। इंटरव्यूअर आपकी ऑनेस्टी चेक करने के लिए या बस यही कुछ ऐसे प्रश्न पूछ सकते हैं जिनका उत्तर एक दूसरे से रिलेटेड हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप पहले कह चुके हैं कि आपकी ड्रीम कंपनी है, पर जब ये पूछा जाता है कि ये कंपनी क्या क्या सर्विस देती है और आप ठीक से नहीं बता पाते, तो यही मैसेज जाता है कि एक तरफ तो ये आपकी ड्रीम कंपनी है और दूसरी तरफ आपको इसके बारे में बेसिक जानकारी भी नहीं है, तो इसका मतलब आप ऑनेस्ट नहीं है। यार जो अगला पॉइंट्स है वो जिस भाषा में कंफर्टेबल हो उसी में interview दें। यदि आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में बात करने में निपुण हैं तो आप ये पॉइंट स्किप कर सकते हैं, लेकिन मगर आप अंग्रेजी में कंफर्टेबल नहीं हैं तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। अगर देखें तो आजकल ज़्यादातर इंटरव्यूज़ इंग्लिश में होते हैं, लेकिन कई जगह जहाँ हिंदी में भी interview हो सकते हैं वहाँ भी लोग इंग्लिश में interview देने की कोशिश करते हैं। देखिए, गलत अंग्रेजी बोलने से अच्छा है सही हिंदी बोलें। तो यार अगला है लास्ट बट not least, ये सोच कर चलें कि सिलेक्शन हुआ तो अच्छा, नहीं तो इससे भी अच्छा होगा। interview में सेलेक्ट होने के लिए ना बहुत ओवर कॉन्शियस मत हो जाइए। अगर आप सेलेक्ट नहीं होते तो भी दुनिया इधर की उधर नहीं होने वाली। इनफैक्ट कुछ महीनों बाद शायद आपको याद भी ना रहे कि आप ऐसे किसी interview में अपियर हुए थे। पॉजिटिव एटीट्यूड रखने वाले ना ये मानकर चलते हैं कि जो होता अच्छा होता है। तो यार आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।